तो गाइज़ आज की जो वीडियो रहने वाली है वो रहेगी multivitamin के बारे में। तो मैं बेसिकली इसके बारे में बताऊंगा क्यों ये ऐड करना चाहिए, अगर ऐड नहीं करते तो क्या प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। यही सब चीज़ें रहने वाली हैं आज की वीडियो में। जब भी कोई भी फिटनेस या जिम वगैरह ज्वाइन करते हैं तो इस चीज़ को बहुत ही ज़्यादा स्किप करते हैं। उनका जो मेन कंसंट्रेशन होता है वो बस प्रोटीन पे होता है, फैट पे होता है, कार्ब्स पे होता है। मल्टीमाइट multivitamin को कोई कंसिडर नहीं करता। तो चलिए यही रहेगा आज की वीडियो में। तो चैनल पे होने तो कीजिए चैनल को सब्सक्राइब, साथ में मिलेगा बेल आइकन उसे भी प्रेस कीजिए। तो चलिए करते हैं अपनी। तो गाइस मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, जब भी आप कोई स्पोर्ट्स एक्टिविटी में ऐड होते हो या जिम ज्वाइन करते हो या कोई भी स्पोर्ट्स खेलते हो तो आपको पता ही है आपकी जो बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है प्रोटीन या कार्ब्स या मल्टीविटामिन्स, उनकी रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है। तो मैं बेसिकली दो डिफरेंसेस होते हैं, एक होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट, एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। तो मैक्रो न्यूट्रिएंट्स में क्या आता है आपका प्रोटीन, फैट, कार्ब्स, ये आते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट्स पे, जिन पे लोग बाग बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं कि मुझे मसल्स गेन करनी है तो मुझे हाई प्रोटीन लेना है, या मुझे अपना वेट गेन करना है तो मुझे हाई कार्ब्स लेना है। बट जब भी माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की बात आती है तो वो भी इक्वली इंपॉर्टेंट होता है जितना आपका मैक्रो न्यूट्रिएंट होता है। माइक्रो न्यूट्रिएंट में क्या आते हैं आपके, ये multivitamin जितने भी होते हैं, सोडियम, जिंक वगैरह जितने भी होते हैं, ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट होते हैं। अब जैसे आपकी प्रोटीन की रिक्वायरमेंट जो बॉडी की वो नेचुरल फूड से कंप्लीट नहीं हो पाती, उसी तरीके से माइक्रो न्यूट्रिएंट की भी कंप्लीट नहीं हो पाती जब आप कभी वर्कआउट करते हो। तो गाइस उसी की कमी को पूरा करने के लिए हमें multivitamin ऐड करना पड़ता है। अब बहुत से लोग सोचते हैं यार हम इतना प्रोटीन ले रहे हैं, तो मैंने आपको बताया वो मैक्रो न्यूट्रिएंट है, वो आपकी मसल्स गेन कर देंगे, आपका साइज़ बढ़ा देंगे, आपका वेट गेन कर देंगे। बट जो आपके multivitamin की रिक्वायरमेंट है लाइक your hair, आपके जो बाल हैं, बहुत से लोगों का देखा होगा जब भी वो gym krte हैं तो उनके बाल झड़ने लग जाते हैं, बहुत से लोगों की स्किन एकदम फैल जाती है या बहुत ज़्यादा उन पर मार्क्स आ जाते हैं। ये सब मल्टीविटामिन्स की कमी से होता है। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मल्टीविटामिन्स, जैसे आँखों का कम दिखना, मतलब नज़र जो थोड़ा कम हो जाती है, तो ये सब चीज़ें मल्टीविटामिन्स की वजह से होती है। तो वहीं मैं कहूँगा अगर आप जिम या कोई भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी कर रहे हो तो multivitamin भी ज़रूर ऐड करना चाहिए। अदरवाइज़ आप बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो मैं ये तो नहीं कह रहा कि आपको ज़रूर हेयर फॉल ही होगा, बट कुछ भी हो सकता है, वो एकदम से पता नहीं चलेगा, लॉन्ग टाइम में आपको वो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। ज़्यादा महंगा नहीं आता multivitamin, आपको पता है चार सौ पाँच सौ रुपये में आपको पूरा एक जार मिल जाएगा जिसमें नाइन्टी कैप्स होता है और पर डे का एक लेना होता है, और वो आपकी जो रिक्वायरमेंट है बॉडी की वो पूरा कंप्लीट कर देता है। और गाइज ये बात सही है, जब भी आप multivitamin ऐड करते हो उससे आपकी मसल साइज़ नहीं बढ़ने वाला है या आपका वेट गेन नहीं होने वाला है, बट जो ओवरऑल जो आपकी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो कंप्लीट हो जाती है। तो इसलिए multivitamin ज़रूरी होता है। अगर आप फैट लॉस पे या वेट लॉस पे हो तो मैं पे तो हाईली रिकमेंडेड है, आपको ऐड करना चाहिए, क्योंकि बहुत सारा फूड आप कट डाउन कर देते हो अपनी डाइट से, तो जो नेचुरली मिल रहा था आपके जो मल्टीविटामिन्स वो भी थोड़ा कम हो जाते हैं, तो उस टाइम पे तो आपको ज़रूर लेना ही चाहिए। तो गाइज ये थी मेरी आज की video about multivitamin. I hope आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो कीजिए वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब। अगर कोई क्वेरी हो तो मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं।
तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.